पहला कुरिन्थियों तेरह। यदि मैं मनुष्यों और स्वर्गदूतों की बोली बोलूं और प्रेम ना रखूँ तो मैं ठनठनाता हुआ पीतल और झनझनाती हुई झांझ हूँ। और यदि मैं भविष्यवाणी कर सकूँ और सब प्रकार के भेदों और ज्ञानों को समझ सकूँ, या यहाँ तक मुझे यह पूरा विश्वास हो कि मैं पहाड़ को हटा दूँ, परंतु प्रेम ना रखूँ तो मैं कुछ भी नहीं। और यदि मैं अपनी सब संपूर्ण संपत्ति कंगालों को खिला दूँ और अपनी देह जलाने को दे दूँ और प्रेम ना रखूँ तो मैं कुछ तो मुझे कुछ भी लाभ नहीं। प्रेम धीरजवंत है और कृपाल है। प्रेम ढा नहीं करता, प्रेम अपनी बढ़ाई नहीं करता। वह फूलता नहीं, वह अनरीति नहीं चलता, वह अपनी भलाई नहीं चाहता, झुंझलाता नहीं, बुरा नहीं मानता, कुकर्म से आनंदित नहीं होता, परंतु सत्य से आनंदित होता है। वह सब बातें सह लेता है, वह सब बातों की प्रतीति करता है, सब बातों की आशा रखता है, सब बातों में धीरज धरता है। प्रेम कभी टलता नहीं। भविष्यवाणी हो तो सम भविष्यवाणियाँ हो तो समाप्त हो जाएँगी, भाषाएँ हो तो जाती रहेंगी, ज्ञान हो तो मिट जाएगा, क्योंकि हमारा ज्ञान अधूरा है और हम हमारी भविष्यवाणी अधूरी है। परंतु जब सर्वसिद्ध आएगा तो अधूरा मिट जाएगा। जब मैं बालक था तो मैं बालकों की नाई बोलता था, बालकों की सी समझ थी और बालकों का सा मन था। परंतु सियाना हो गया तो बालकों की बातें छोड़ दी। अब हमें दर्पण में धुंधला सा दिखाई देता है, परंतु उस समय आमने सामने देखेंगे। इस समय मेरा ज्ञान अधूरा है, परंतु उस समय पूरी रीति से पहचानूँगा जैसे मैं पहचाना गया। पर अब विश्वास, आशा, प्रेम तीनों स्थायी हैं और इन सब में से सबसे बड़ा प्रेम है।